दोस्तों आज हम देखेंगे how to use background eraser app जिया दोस्तों background eraser app को कैसे use करते हैं आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं तो दोस्तों इस app की मदद से आप अपने image के background को erase कर सकते हैं डेलीट कर सकते हैं और ऐसे ही बहुत सारे function है जो आप इस app में perform कर सकते हैं तो वीडियो श्राट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही latest updates के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए और bell icon प्रेस करना मत बुलिएगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते अपना वीडियो दोस्तों आप को डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है उसका टाइप करना है background eraser तो आपको कुछ इस टाइप के interface दिखाई दे जाएगा यह है app का logo मैं आपको दिखा देता हूँ इस app को आपको install करना है अब हम app को open करते हैं तो दोस्तों आप जैसे ही app open करेंगे तो आप इस interface पर आ जाएंगे यहाँ पर आपको उपर how to use का भी एक option दिखाई दे रहा है तो वहाँ पर भी जाके आप देख सकते हैं इस app को कैसे use करना है और आपको उसके बाद एक load up photo को option दिखाई दे रहा है तो आप उस पर click करें उसके बाद आपको उपर done पर click करना है तो जैसे ही आप done पर click करेंगे तो अब हम इस interface पर आ जाते हैं यहाँ पर आपको नीचे फिर बहुत सारे tools दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर आपको एक manual tool दिखाई दे रहा है जिस पर already clicked है तो यहाँ पर आप इस tool का use करके manually आप यहाँ पर background को erase कर सकते हैं आप देख रहे है मैं यहाँ पर erase करता जा रहा हूं तो यहाँ पर आपको एक offset का option दिखाई रहा है तो यहाँ पर चोटा red circle दिखाई दे रहा है आप उसके अपनी finger रखे और इसको drag कर सकते हैं तो उसकी मदद से आप यहाँ पे erase करते हैं तो उसको अगर आपको adjust करने हैं तो आप देख रहे हैं मैं उसको जैसे ऐसे decrease कर रहा हूं तो वो pass आता जारा है circle के अगर आपको उसको border है तो वहाँ पे आप एकदम clearly बहुत sharp editing कर सकते हैं तो यह border को automatically detect कर लेता है अगर यहाँ पे आप से कोई गलती हो जाती तो आपको undo का भी option दिखाई दे रहा है तो वहाँ पे आप undo पे भी click कर सकते हैं इसका दोस्तों मैं आपको यहाँ पे magic option यूज़ करके इमेज को बहुत ही clearly बहुत sharply edit कर सकते हैं इसका दोस्तों यहाँ पे आपको एक auto का option दिखाई देता है तो यहाँ पे आप इस पे click करिए तो यहाँ पे आप auto में आप इसको simply यहाँ पे circle ले जाके अगर छोड़ देते हैं तो यह automatically उतने part को erase कर देगा कर देगा यहाँ पे आपको कोई भी manual process नहीं करनी है अब अगर आप से कोई भी image को editing करने में दिक्कत हो जाती या गलती हो जाती तो यहाँ पे आपको एक repair का भी option दिखाई दे रहे हैं आप उस पे click करिए तो यहाँ पे repair के option पे click करने के बादा जहाँ भी इस cursor को ले जाएंगे तो आप देख रहे हैं अतना part जो है वो आपका वापस आ जाएगा तो यहाँ पे आप प्रिपेर भी कर सकते हैं उसके side में आपको right hand side में zoom का option दिखाई दे रहे तो आप इसको zoom करने के बाद फिर इसको आप manually या magic से आप इसको पर क्लिक करेंगे तो इस interface पर आ जाते हैं यहाँ पर आने के बाद मैं अब इसको थोड़ा सा zoom कर लेता हूँ यहाँ पर दोस्तों जूम करने के बाद मैं आपको बता देता हूँ तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरी जो image की border है वो बहुत sharp होती जा रही है और यह फाइनली बहुत sharp हो गई है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत ही clear हमारी image यहाँ पर edit होके बाहर आ गई है जिससे background erase हो चुका है तो जैसे ही आपकी सारी editing complete हो जाए तो यहाँ पर आपको उपर save पर क्लिक करना है यहाँ पर दोस्तों फिर आपको jpg में save करने का option आ रहा है उसके बद आपको उपर whatsapp use as whatsapp sticker का option आ रहा है मतलब आप इसको whatsapp sticker की तरह भी use कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको उपर finish यहां के फो जो है टोहरर चर्चर्या, क्यों हमाँ हुआ है